हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग, नमस्कार आप सभी लोगों को, और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Exam Drishti पर। दोस्तों शुरू करते हैं हम आज के महत्वपूर्ण सुर्खियों के साथ में, और उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। Exam Drishti telegram चैनल को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए पहले, फिर शुरुआत करते हैं यहाँ अपनी महत्वपूर्ण सुर्खियों के साथ में। और आज जो डेट है साथियों, वो डेट है 5 अगस्त 2022। आज के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair हैं उनको यहाँ मैं कवर करूँगा आपके साथ। तो चलिए आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों को देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोग सेशन को बहुत जल्दी सभी लोगों के साथ में शेयर कर दीजिए ताकि वो सभी भी जुड़ जाएं और किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन से वो वंचित ना रह जाएं। तो इसलिए जल्दी से शेयर कर दीजिए और सेशन को लाइक कर दें जल्दी से एकदम फटाफट तरीके से। इसके अलावा आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज की हम अपनी सेशन की शुरुआत करते हैं महत्वपूर्ण सुर्खियों के साथ में। किसी भी राष्ट्रमंडल खेलों में हाई जंप में देश को पदक दिलाने वाले पहले खिलाड़ी बने तेजस्विनी शंकर। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना केरल। सुरेश एन पटेल बने देश के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। 3 अगस्त 2022 को भारत की 10 आर्द्र भूमियों को रामसर स्थलों में किया गया शामिल। असम सरकार द्वारा लॉन्च किया गया मिशन भूमिपुत्र। आरबीआई द्वारा जारी किया गया वित्तीय समावेशन सूचकांक। हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मध्य प्रदेश में किया 6 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शुभारंभ। हाल ही में तमिलनाडु में मनाया गया आदिपुरम महोत्सव। हाल ही में यूएसए की प्रतिनिधि सभा की स्पीकर नैन्सी पेलोसी पहुंची ताइवान। भारत की महिला टीम ने 44वें चेस ओलंपियाड में हंगरी को हराकर दर्ज की जीत। दोस्तों ये तो रही आज की सुर्खियां। अब हम इन सभी को, सभी कंप्लीट current affair को कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस कर लेंगे और बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे। जल्दी से शेयर कर दीजिए। अभी आप लोगों ने जितने जुड़े हुए हैं सभी लोग लाइक कर दीजिए सेशन को, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और जल्दी से सभी लोगों के साथ में शेयर कर दीजिए। इस बेहतरीन से सेशन को आगे बढ़ेंगे हम इसमें, लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों। अगर आप हमारे जो ये बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से इन बैच के बारे में आप सोचिए, क्योंकि देखिए हमारा जो आप जो भी लोग मेंस इस बार दे रहे हैं उनके लिए तो ये निर्वाण बैच है ही इंपॉर्टेंट। इसके अलावा जो अगर आपका मेंस कहीं ना कहीं रह जाता है, कुछ कमियां हैं, तो उन कमियों को पूरा करने के लिए आप इस निर्वाण बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। क्रैश कोर्स है दोस्तों ये एक तरह से, और ये उन आ, मेरे साथियों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ये लाभपूर्ण रहेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा जो इस बार मेंस दे रहे हैं। इसमें दोस्तों ये 45 दिनों का क्रैश कोर्स है और मुख्य परीक्षा के सभी विषयों को इसमें शामिल किया जाएगा। स्पेशल क्लासेस ली जाएंगी हमारे बेहतरीन फैकल्टीज़ के द्वारा। इसके अलावा जो हमारी एक्सपर्ट फैकल्टीज हैं वो हिंदी और निबंध पर वो स्पेशल क्लासेस लेंगी यहाँ पर। और ये जो बैच होगा दोस्तों ये दोनों ही लैंग्वेजेस में होगा, यानी कि बाईलिंगुअल ये बैच रहेगा, हिंदी और इंग्लिश। आप किसी भी मीडियम से आ, अपनी तैयारी को या मेंस लिखना चाहते हैं वो जो है इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा एक दूसरा इंपॉर्टेंट हमारा बैच है missionsdm। ये आप लोग 2023 के लिए जो तैयार कर रहे हैं उनके लिए एकदम ये रामबाण साबित होने वाला है। तो मैं आपसे चाहूँगा कि जल्दी से आप लोग इस बैचेस को ज्वाइन कर लें और, और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के बारे में इस इन बैच के बारे में हमारे इन कॉन्टैक्ट्स नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। missionsdm में क्या है दोस्तों, इसमें कंप्लीट प्रिपरेशन रहेगी uppsc 2023 के लिए, यानी कि इसमें प्रीलिम्स भी रहेगा, मेंस भी रहेगा, इसमें इंटरव्यू भी रहेगा। इसके अलावा जनरल हिंदी जो होता है मेंस में वो भी रहेगी पीसीएस के लिए, और एसे राइटिंग पर भी फुल फोकस किया जाएगा, यानी कि जीएस के चारों paper, essay, Hindi, interview, prelims के दोनों पेपर, यानी कि पेपर वन और पेपर टू जो सी सेट है, तो सभी कुछ इसमें पूरी तरीके से कॉम्प्रिहेंसिवली इसमें कवर किया जाएगा। जैसे prelims, mains, interview, daily live classes आपकी और रिकॉर्डेड क्लासेस आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, क्लास नोट्स दिए जाएंगे, पीडीएफ आपको दी जाएगी, सब्जेक्ट वाइज और टॉपिक वाइज टेस्ट आपके लिए जाएंगे जिससे आपकी प्रैक्टिस होती रहे, और मेंस की डेली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप इसमें रहेगी आपको। Doubt session, special doubt session रहेंगे, आपका कोई भी डाउट है आप डाउट आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा इस जो कोर्स की ड्यूरेशन कितनी है इसकी बात करें, 10 से 12 मंथ में आपको पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा और आप uppsc 2023 के लिए एकदम प्रिपेयर हो जाएंगे। तो इस बैच को जरूर ज्वाइन करें और ये बाइलिंगुअल है ये बैच। क्लियर हुआ? अब हम अपनी सवालों को डिस्कस कर लेते हैं current affair के। किसी भी राष्ट्रमंडल खेलों में हाई जंप में देश को पदक दिलाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। तो ये पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? देखिए, राष्ट्रमंडल अब तक का हिस्ट्री में रहा ये राष्ट्रमंडल खेलों में पहली बार हाई जंप में देश ने पदक जीता है। और ये कौन है? ये यहां पर आप देख सकते हैं, यह है तेजस्विनी शंकर। इन तेजस्विनी शंकर ने कौन सा पदक जीता है दोस्तों? इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है। आप लोग याद रखिएगा, ब्रॉन्ज किसने जीता है हाई जंप में? तेजस्विनी शंकर ने। और ये भारत के पदकों का खाता खोला है किसमें? हाई जंप में, ट्रैक एंड फील्ड इवेंट में। क्लियर हुआ? बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में तेजस्विनी शंकर ने कांस्य पदक जीता है इन्होंने, और भारत के लिए पहला पदक है इस खेल में। ठीक है, और इसके अलावा हम बात करें तो हाई जंप में भारत के लिए पदक जीतने वाले पहले एथलीट कौन बन गए हैं? तेजस्विनी शंकर। और तेजस्विनी ने किसको हराया? 2.22 मीटर के जंप के साथ में इन्होंने कांस्य पदक अपने नाम किया है। ध्यान रखिएगा, इन्होंने कितने मीटर की जंप लगाई थी?
2.22 मीटर की जंप लगाई थी इन्होंने। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रमंडल खेलों के बारे में जान लेते हैं। ये बर्मिंघम में हो रहे हैं और बर्मिंघम कहाँ पर है? इंग्लैंड में। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मैप, इस मैप में आप यहाँ पर देख सकते हैं यूनाइटेड किंगडम का ये मैप है और यहाँ पर बर्मिंघम है, ये लंदन इसकी कैपिटल है। राष्ट्रमंडल खेलों के बारे में 2022 का 22वां संस्करण है, बर्मिंघम में हो रहे हैं, जैसे अभी मैंने डिस्कस किया। आयोजन तिथि 28 जुलाई से 8 अगस्त तक चलेंगे ये। और पेरी द बुल इसका मैस्कॉट है, शुभंकर है। आदर्श वाक्य सा गेम्स फॉर ऑल याद रखिएगा आप लोग। और उद्घाटन समारोह में भारत का ध्वजवाहक कौन रहे हैं? भारत के ध्वजवाहक रहे हैं दोस्तों पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह। क्लियर? बात करते हैं कॉमनवेल्थ के बारे में। पहला जो हमारा जो मेडल मिला वो संकेत सरगर के द्वारा जीता था और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। वेट लिफ्टर हैं ये, 55 किलोग्राम स्पर्धा में कुल 248 किलोग्राम इन्होंने वेट उठाया था। भारत के पहले एथलीट जिन्होंने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पदक जीता। गुरुराज पुजारी दूसरे खिलाड़ी थे ये, इन्होंने कांस्य जीता था इकसठ किलोग्राम वेट कैटेगरी में दो सौ उनहत्तर किलोग्राम वेट उठाकर। मीराबाई चानू ने गोल्ड जीता है और ये कॉमनवेल्थ गेम्स की भारत का पहला गोल्ड मीराबाई चानू ने दिलाया। विंध्या रानी ने सिल्वर जीता है। जेरेमी लाल रेनोंगा ने गोल्ड जीता किस में? वेट लिफ्टिंग में ही 300 किलो वेट उठा करके। और अंचिता शेउली ने इन्होंने गोल्ड जीता है, ठीक है, तीसरा गोल्ड। इसके अलावा सेवंथ खिलाड़ी थे सुशीला देवी लिखमावाम, इन्होंने रजत पदक जीता जूडो में। विजय कुमार यादव कांस्य पदक जीता जूडो में। हरजिंदर कौर कांस्य पदक वेट लिफ्टिंग में। भारतीय महिला लॉन बॉल्स टीम ने पहली बार गोल्ड जीता है और पुरुष टेबल टेनिस टीम ने गोल्ड जीता। विकास ठाकुर इन्होंने सिल्वर जीता है। बैडमिंटन मिक्स्ड टीम में सिल्वर मिला है हमें। और लवप्रीत सिंह इन्होंने वेट लिफ्टिंग में कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा कुछ और हैं, टोटल 18 मेडल अब तक आ चुके हैं जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं दोस्तों। क्लियर? गुरदीप सिंह ने इन्होंने लेफ्ट वेट लिफ्टिंग में कांस्य पदक जीता है। सौरभ घोषाल, इन्होंने सौरभ घोषाल की बात करें तो दोस्तों हम सौरभ घोषाल ने स्क्वैश में कांस्य जीता है। तेजस्विनी शंकर ने हाई जंप में कांस्य पदक जीता है और तुलिका मान ने जूडो में सिल्वर जीता है। तो ये 18 के 18 पदक और खिलाड़ियों के नाम, उनसे संबंधित खेल मैंने आपके सामने रख दिए हैं। बिल्कुल आप लोग प्रिपेयर रहिएगा, सवाल यहाँ से बनेंगे ही बनेंगे, 100% ये छपने वाले सवाल हैं जो आपके सामने रखे गए हैं दोस्तों, ध्यान से। अब नेक्स्ट हम जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, रणजीत ट्रॉफी का विजेता विजेता कौन है? मध्य प्रदेश। प्रो कबड्डी लीग का विजेता दबंग दिल्ली। संतोष ट्रॉफी का विजेता, ट्रॉफी है ये, संतोष ट्रॉफी का विजेता केरल। सीनियर राष्ट्रीय बॉल राष्ट्रीय पुरुष वॉलीबॉल चैंपियनशिप का विजेता हरियाणा रहा अब की बार। और टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक मीराबाई चानू ने दिलाया था। टोक्यो ओलंपिक कहां पर हुए थे? जापान के टोक्यो में हुए थे। क्लियर? और बत्तीसवां संस्करण था ये, बत्तीसवां एडिशन टोक्यो ओलंपिक का।
और भारत इसमें कौन से नंबर पर रहा था? पदक तालिका में 48 नंबर पर रहा था। सात पदक जीते थे, एक गोल्ड, दो सिल्वर, तीन ब्रॉन्ज। किसमें? टोक्यो ओलंपिक में। ये सारी बातें आप लोग याद रखिएगा, हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, सरकारी ई टैक्सा सॉरी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला केरल आजकल बहुत पहला राज्य बन रहा है हर किसी चीज में। तो केरल ने यह शुरुआत करी है दोस्तों, और इन्होंने इसका नाम रखा है इस सेवा का केरल सावरी। क्या नाम है? ध्यान रखिएगा, केरल सावरी केरल के द्वारा शुरू की गई है। राइट आंसर डी है। ये सरकारी ई टैक्सी सेवा है दोस्तों। इसके माध्यम से कोई भी, जैसे कि आ, जो ओला उबर होते हैं ना, वैसे ही केरला सवारी के नाम से या केरला सावरी के नाम से केरल ने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है। और ये केरल ने इसका कहना है कि ये जो ई टैक्सी सेवा होगी ये श्रम विभाग द्वारा शुरू की गई वहाँ के, और ऑनलाइन टैक्सी हायरिंग सेवा है ये। ये सुरक्षित होगी, विवाद मुक्त होगी, ठीक है, और बहुत ही सस्ती दरों पर लाने के लिए, जनता को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए, टैक्सी सेवा देने के लिए ये इन्होंने केरल ने शुरू करी है। इन्होंने, इनका कहना है कि ये ऐप जो है बच्चों और महिलाओं के इस्तेमाल की बहुत ही सुरक्षित प्रणाली है और सुरक्षा मानकों का भी इसमें ध्यान रखा गया है। इसमें पैनिक बटन भी दिया गया है, याद रखिएगा, एक पैनिक बटन सिस्टम है इसमें। और जैसे कार दुर्घटना वगैरह या कोई और भी समस्या या दुर्घटना होती है तो आप इस पैनिक बटन को दबा करके आप क्या ले सकते हैं, सहायता ले सकते हैं। क्लियर? चलते हैं आगे। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल। स्वयं की इंटरनेट सर्विस लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य है केरल। हाल फिलहाल में अभी न्यूज में था, अपनी इंटरनेट सर्विस लॉन्च करने वाला ये देश का पहला राज्य बन गया है दोस्तों केरल। तो कौन सा राज्य है ये? Kerala. Right answer is Kerala. Thrissur Pooram उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? अभी न्यूज में था कुछ दिन पहले ही। त्रिशूर पूरम उत्सव दोस्तों केरल के द्वारा मनाया जाता है। Right answer is Kerala. Kerala के तट को किस नाम से जाना जाता है? आप जब देखते हैं ना, ये देखो मैं आपके सामने यहाँ पर छोटा सा मैप बनाता हूँ पहले एक बारी। यहाँ पर ये इस तरह से ये रफली इंडिया का मैप हो गया, और जो यहाँ पर केरल है आपको पता है, इस वाले जो तट है ये, इसको क्या बोला जाता है दोस्तों? मालाबार तट बोला जाता है। इससे ऊपर जो गोवा और कर्नाटका वाला तट है उसको कोंकण तट बोला जाता है। क्लियर? और जो तमिलनाडु वाला तट है उसको कोरोमंडल तट बोला जाता है। ये सारी बातें यहाँ पर हमने, और कोरो इसके ऊपर आंध्र प्रदेश, उत्तरी सरकार, ये वाला तट यहाँ पर जाना जाता है। नेक्स्ट है कथकली और मोहिनी अट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? केरल का। टोटल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं दोस्तों? आठ शास्त्रीय नृत्य हैं, उनमें से दो कथकली और मोहिनी अट्टम, ये दोनों केरल के क्लासिकल डांसेज हैं। इसकी क्लासिकल लैंग्वेज की बात करूं मैं केरल की, केरल की क्लासिकल लैंग्वेज कौन सी है दोस्तों? ये है मलयालम। ध्यान रखिएगा आप लोग, केरल की क्लासिकल लैंग्वेज है मलयालम। केरल की प्रमुख मार्शल आर्ट कलारीपट्टू, केरल की सबसे बड़ी नदी पेरियार नदी है ये, और दूसरी बड़ी नदी भरतपुझा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ से सवाल बनते हैं, मैं इसलिए इन सवालों को इंक्लूड करता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हैं इस, इस लेक्चर की, इस सेशन की करंट अफेयर के सबसे महत्वपूर्ण खासियत यही है, इसलिए जुड़े रहिए और लास्ट तक देखिएगा वीडियो को, सभी के साथ मैं शेयर कर दिए, जल्दी जल्दी से जल्दी शेयर करो, ठीक है, और लाइक कर दीजिए सेशन को। भारत की पहली पेपरलेस हाईकोर्ट ये केरल हाईकोर्ट है, सवाल बनेगा यहाँ से, क्लियर। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? दोस्तों केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में यहाँ पर आप इस पिक्चर को देख सकते हैं, ये है हमारी राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी, और ये हैं हमारे जो अभी केंद्रीय सतर्कता सीवीसी, इन्होंने शपथ ग्रहण की है। राइट आंसर इसका सी है, सुरेश एन पटेल ने, एन पटेल ने शपथ ग्रहण की है सतर्कता आयुक्त की। दोस्तों सतर्कता आयुक्त जो होते हैं उनको शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है। इनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, लेकिन एक समिति की सिफारिश पर की जाती है। और ये समिति जो होती है दोस्तों प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक तीन सदस्यीय समिति होती है, जिसमें गृह मंत्री होते हैं और इसके अलावा गृह मंत्री के अलावा लोकसभा में विपक्ष के नेता होते हैं। इन चीज़ों को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और 2003 में ये जब 1964 में इसका गठन किया गया था सीवीसी का, उस समय जब गठन किया गया था दोस्तों तो इसको स्टैट्यूटरी बॉडी के रूप में गठन नहीं किया गया था। बाद में 2003 में इसके लिए एक्ट लाया गया और केंद्रीय सतर्कता आयोग को एक वैधानिक दर्जा दिया गया था, स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दिया गया था। ये सारी बातें आप यहाँ पर डिस्कस करी हमने। इसके अलावा कुछ और चीज़ें मैं इनकी सत-, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की जो कार्यकाल की अवधि होती है वो कितनी होती है? चार वर्ष या फिर चौंसठ वर्ष की आयु तक। चार वर्ष मतलब मान लो आज इन्होंने तीन तारीख को सुरेश एन पटेल जी ने अपना शपथ ग्रहण की थी, तो आगे ये चार वर्ष तक रह सकते हैं। अगर मान लो इनकी दो वर्ष बाद या तीन वर्ष बाद चौंसठ वर्ष की आयु पूरी हो जाती है तो फिर इनको तभी रिटायर कर दिया जाएगा। क्लियर हुआ? या तो चार वर्ष तक कार्यकाल या फिर चौंसठ वर्ष की आयु तक इनका कार्यकाल होता है। नेक्स्ट, सीवीसी के बारे में कुछ और चीज़ें, ये सब हमने डिस्कस कर ही लिया। फरवरी उन्नीस सौ, इतनी इंग्लिश तो चलती है ना दोस्तों, कोई दिक्कत तो नहीं है। फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ में इसका गठन किया गया था। 2003 में पार्लियामेंट ने एक एक्ट लाई और इसको स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दे दिया गया। इसके अलावा पहले जो सीवीसी, याद रखिएगा आप लोग, नित्तूर श्रीनिवास राव इसके पहले सीवीसी थे। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। जुरिस्डिक्शन किसके अंतर्गत आती है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत। क्या ऑब्जेक्टिव है इसका? इसका ऑब्जेक्टिव यानी कि उद्देश्य इसका यह है दोस्तों कि जो गवर्नमेंटेड, हमारे जो गवर्नमेंटल ऑफिसेज हैं, सरकार के भीतर जो करप्शन हो रहा है उस करप्शन को एड्रेस करना, ठीक है, ये सीवीसीबी का, सीवीसी का ऑब्जेक्टिव है। अभी जो फिलहाल एग्जीक्यूटिव जैसे हमने डिस्कस किया सुरेश एन पटेल, और ये सब हमने डिस्कस कर लिया है दोस्तों कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इनको अपॉइंट किया जाता है। किसकी रिकमेंडेशन पर? एक कमेटी की रिकमेंडेशन पर। और कमेटी में प्राइम मिनिस्टर हेड होते हैं, और होम अफेयर मंत्री यानी कि गृह मंत्री और अपोजिशन लीडर लोकसभा से इनमें मेंबर होते हैं। तीन सदस्यीय समिति होती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट सवाल, गिरीश चंद्र मुर्मू, ये कौन है दोस्तों? ये है हमारे गिरीश चंद्र मुर्मू कैग, ध्यान रखिएगा इन सब चीजों को। हाल फिलहाल में नियुक्ति हुई थी इनकी, तो इसलिए मैंने यहां पर इनको शामिल करा है। सवाल यहां से बनेंगे, क्लियर। के के वेणुगोपाल ये अटॉर्नी जनरल हैं। नंद किशोर सिंह बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे जो पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन है वित्त आयोग, ठीक है, उस वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये हैं एन के सिंह, नंद किशोर सिंह, याद रखिएगा। आप इनको पूरा नाम भी याद रखिएगा। अभी मैंने देखा था हाल फिलहाल में, पता नहीं कौन सा पेपर था, किस कौन से एग्जाम था ये नहीं देखा, लेकिन एक एग्जाम में सवाल आया था, उन्होंने पूछा था कि पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष कौन है। अब यहां तक तो ठीक था, लेकिन उन्होंने सारे उसमें दे रखा था फुल फॉर्म, जैसे कि नंद किशोर सिंह, नवल किशोर सिंह है, नारायण कुमार सिंह, इस तरह से। तो सभी की फुल फॉर्म क्या होगी? एन के। तो एक चीज आप याद, ये भी याद रखिएगा, एन के सिंह का मतलब क्या है? नंद किशोर सिंह, ठीक है। इस तरह से कंफ्यूज करने वाले आजकल सवाल बन रहे हैं। अभी एक एग्जाम में इसी तरह का सवाल बना था। मनोज कुमार सोनी, एक मिनट इसको ना हम लोग पहले इरेज कर लेते हैं, ये इरेज क्यों नहीं हो रहा पता नहीं, खैर। तो दोस्तों मनोज कुमार सोनी ये हैं यूपीएससी के अध्यक्ष, अभी यूपीएससी के चेयरपर्सन बनाया गया है मनोज कुमार सोनी को। अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष। माधवीपुरी बुच ये हैं दोस्तों सेबी की पहली महिला अध्यक्ष। अजय कुमार सूद ये मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार, इनको नियुक्त किया गया अभी हाल फिलहाल में, मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार, ठीक है। और शांति श्री धूलीपड़ी ये दोस्तों जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? ये बनी है शांति श्री धूलीपड़ी। शांति श्री धूलीपड़ी कौन है दोस्तों? ये ये जेएनयू की पहली महिला कुलपति। आप लोग इन सारी चीजों को, सारी बातों को याद रखिएगा। आगे चलते हैं, <coughs> सॉरी। नेक्स्ट, तीन अगस्त 2022 को भारत की कितनी आर्द्र भूमियों को रामसर स्थलों में शामिल किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, छपने वाला सवाल है सब दोस्तों, याद रखिएगा, स्टार लगा लीजिएगा आप लोग, छपने वाला सवाल है। तीन अगस्त 2022 को कितनी, देखो अभी कुछ दिन पहले भी न्यूज में था ना, पांच आर्द्र भूमियों को पहले शामिल किया गया था, है ना। सबसे पहले इन पांच आर्द्र भूमियों से पहले दोस्तों उनचास आर्द्र भूमि थी भारत में, पांच और ऐड हुई थी, टोटल हो गई थी चौवन, और अब दस और ऐड हो गई हैं, तो दस और ऐड होंगी तो कितनी हो जाएंगी? चौंसठ। टोटल चौंसठ आर्द्र भूमि हो गई हैं। आंसर सी है इसका, दस नई आर्द्र भूमियों को अभी शामिल किया भारत सरकार ने रामसर स्थलों में। इन पूरी चीजों को सब सारी टॉपिक को बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहले आप यहां पर ये ध्यान दीजिए, रामसर साइटें होती क्या हैं? देखो रामसर साइट जो है ऐसी वेटलैंड्स होती है जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व की होती है। क्लियर हुआ? वेटलैंड का जो सम्मेलन हुआ था कन्वेंशन, उसे राम, रामसर कन्वेंशन कहा जाता है दोस्तों। और कब हुआ था ये? ये हुआ था दोस्तों 1971 में। क्लियर, एक फरवरी 1971 को। इसीलिए एक फरवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा, रामसर साइट। आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है?
आर्द्र भूमि दिवस ये 1 फरवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1 फरवरी 1971 को रामसर सम्मेलन होता है। कहां पर? ईरान में। ईरान की एक जगह है दोस्तों रामसर, रामसर शहर है, वहां पर यह सम्मेलन, सम्मेलन हुआ था, इसीलिए रामसर सम्मेलन के लिए ये आर्द्र भूमि दिवस 1 फरवरी को मनाया जाता है। 1975 में ये, अ, लागू हो गया था, कार्रवाई में आ गया था और ये हमने डिस्कस कर ही लिया। 1971 में अंतर्राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे देशों के द्वारा। अब एक सवाल, क्या भारत इसमें शामिल है? जी हाँ, भारत इसमें शामिल है और भारत ने 1 फरवरी 1982 को इस पर हस्ताक्षर कर दिए थे। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी रामसर साइट और रामसर कन्वेंशन के बारे में। अब इन साइट्स जो ऐड हुई हैं उनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। ये देखो, पीआईबी का आर्टिकल है ये 3 अगस्त का 2022, ministry of environment forest and climate change. India adds 10 more wetlands designated as Ramsar site to make total 64 sites. India ने 10 और वेटलैंड साइट्स को ऐड कर दिया है रामसर साइट्स में और अब टोटल भारत में कितनी हो गई हैं? 64 साइट हो गई हैं। इसका एरिया कितना है? अब टोटल जो है ये 64 वेटलैंड कितने एरिया को कवर करती हैं भारत में दोस्तों? 12,50,361 हेक्टेयर। क्लियर। और 10 नई साइट को ऐड करा कहां कहां पर? 6 साइट तो तमिलनाडु में है और एक एक साइट गोवा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और ओडिशा, यानी कि 4 साइट इन 4 स्टेट्स में है। तो टोटल हो गई 10 साइट और टोटल अब इन 10 साइटों को भी ऐड कर देते हैं तो टोटल कितनी हो जाती है? 64 रामसर साइटें भारत में अब हो गई हैं। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे भी पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, कौन कौन सी साइट है दोस्तों ये देखिए, ये जो साइट है वो है जो तमिलनाडु की साइट है, उनको देख लेते हैं पहले। जो तमिलनाडु की साइट है वो दोस्तों वो है Koonthankulam bird sanctuary. Clear. Next है सत, ये जो और है तमिलनाडु की एक यहाँ पर है gulf of Mannar marine biosphere reserve. Next है तमिलनाडु की वेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स और वेलोड बर्ड सेंचुरी। इसके अलावा नेक्स्ट है वेदंतंगल बर्ड सेंचुरी और नेक्स्ट है उद्यमर्तंडापुरम बर्ड सेंचुरी। याद रखिएगा इस चीज को, बहुत लंबा नाम है। ये तो हो गई तमिलनाडु की साइट्स, 6 साइट। इसके अलावा सतकोशिया गॉर्ज उड़ीसा की है, नंदा लेक ये गोवा की है और सिरपुर वेटलैंड मध्य प्रदेश में है। तो ये इसके अलावा एक यहाँ पर कर्नाटक की ओर रह गई रंगनाथित्तु बर्ड सेंचुरी, ये कर्नाटका में है। क्लियर। और इन 10 वेटलैंड का टोटल एरिया कितना? 1,51,842 और टोटल कितना है 64 साइट में 12,50,361 हेक्टेयर। क्लियर सारी बातें आपको। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ये रहा नेक्स्ट हमारी जो साइट्स हैं उनको देख लेते हैं। अब तक देखो सबसे पहली साइट जिसको रामसर साइट में शामिल किया था वो थी दोस्तों चिल्का झील, ओडिशा को 1981 में शामिल किया गया था। नेक्स्ट है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान में है ये और 1981 में इसको शामिल किया गया था। यहां पर मैंने मैं आपको बता दूं 10 साइट तो वो हैं जो शुरुआत की हैं, और ये बाद की उनचास साइट, दस साइट वो हैं जो बाद की हैं, और अब की साइटों को हम लोग डिस्कस कर ही लेंगे। क्लियर? तो लोकटक झील ये भी रामसर साइट में शामिल है, 1990 में इसको शामिल किया गया था, मणिपुर में है। ये सारी साइट रामसर साइट है, ठीक है। वुलर झील जम्मू कश्मीर में है, हरीके झील पंजाब में है, सांभर झील राजस्थान में है, कांजली झील पंजाब में, रोपड़ वेटलैंड पंजाब में, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है, दीपोर बील ये असम में है। ये शुरुआत की दस रामसर साइट है दोस्तों। नेक्स्ट है काबरताल बिहार में, लोनार झील महाराष्ट्र में, सुर सरोवर झील, इसको कीथम झील भी बोला जाता है, ये उत्तर प्रदेश में 2020 में इसको शामिल किया था। सोकर झील आर्द्रभूमि क्षेत्र ये लद्दाख में है। नेक्स्ट है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा में 2021 में शामिल किया गया था इसको। भिंडावास ये भी हरियाणा में ही है, इसको भी 2021 में शामिल किया गया था। थोल झील वन्यजीव अभयारण्य, थोल झील ये गुजरात में है। वाधवाना आर्द्रभूमि गुजरात में है। हैदरपुर वेटलैंड उत्तर प्रदेश में है। खिजाड़िया या खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य ये गुजरात में है। और बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश में है, 2022 में शामिल किया था। आप लोग 2022 की साइट्स को याद रखना, एक तो खिजाड़िया, दूसरी बखीरा, और इसके अलावा ये भी 2022 में शामिल। हाल फिलहाल में अभी कुछ दिन पहले ही इन पांच रामसर साइट्स को शुरू किया, शामिल किया था। कौन कौन सी है? पल्ली करनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट ये पचासवीं है। करिकिली पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु में इक्यावनवीं, पिचवरम मैंग्रोव तमिलनाडु बावनवीं, पाला आर्द्रभूमि ये तिरपनवीं थी मिजोरम में, और चौवनवीं है सांख्य सागर मध्य प्रदेश में। चौवन ये दस हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं जिनको अभी शामिल किया रामसर साइट में, टोटल हो गई है सिक्सटी फोर। क्लियर? ये सारी साइट्स का नाम आप लोग याद रखिएगा, सवाल यहां से बनेगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। हम लोग अब आगे चलते हैं। हाल ही में मिशन भूमिपुत्र, मिशन भूमिपुत्र किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों ये मिशन भूमिपुत्र नाम होगा, ये जो ऐसा है, आप इस को देखिए, इस वाली पिक्चर को देखिए, mission Bhoomiputra an initiative of government of Assam, Assam का इनिशिएटिव है। क्या होगा इसमें? इसमें देखो होता क्या है, छात्रों को बहुत जल्द कास्ट सर्टिफिकेट नहीं मिल पाते हैं, तो इसी समस्या को दूर करने के लिए कास्ट सर्टिफिकेट को डिजिटली छात्रों को प्रदान करने के लिए इस मिशन भूमिपुत्र का प्रयोग किया जाएगा। हाल फिलहाल में ये असम सरकार द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया गया और इसके लिए एक पोर्टल भी बनाया है सरकार ने, असम सरकार ने, और वो है भूमिपुत्र पोर्टल। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा ये कौन मिशन भूमिपुत्र किस राज्य सरकार का है, तो ये असम का है। Clear? Right answer is C. चलिए नेक्स्ट है, असम के मुख्यमंत्री ने इनको इसको लॉन्च किया गया मिशन भूमिपुत्र, और इसका इसके लिए जैसा हमने अभी डिस्कस किया भूमिपुत्र पोर्टल भी उद्घाटन किया है। और इन्होंने कहा है मुख्यमंत्री जी ने कि अगले साल तक आठवीं कक्षा के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से जाति प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसको सीधा सीधा इस पोर्टल को मुख्यमंत्री के डैशबोर्ड से जोड़ा जाएगा ताकि मुख्यमंत्री इसकी निगरानी कर सकें पूरी प्रक्रिया को। क्लियर हुआ? कार्यान्वयन हो सके इसका बेहतर तरीके से। इसलिए अब असम के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले आप असम का मैप देखिए, यहां पर ये है असम। आप एक चीज याद रखिएगा दोस्तों, जो असम है ना, नॉर्थ ईस्ट में सात स्टेट हैं, असम के अलावा बाकी के छह स्टेट हैं नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। और नॉर्थ ईस्ट के छह की छह स्टेट से अपनी बाउंड्री शेयर करने वाला एकमात्र राज्य असम है। यहां पर देख सकते हैं असम अरुणाचल प्रदेश से भी अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है, यहां पर नागालैंड से शेयर कर रहा है, यहां पर मणिपुर से शेयर कर रहा है, यहां पर मिजोरम से, यहां पर त्रिपुरा से और यहां पर मेघालय से, और इधर पश्चिम बंगाल से शेयर करता है। तो ध्यान रखिएगा, छह तो नॉर्थ ईस्ट के अन्य स्टेट्स और एक पश्चिम बंगाल से अब ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है। इधर ये यहाँ पर भूटान से अपनी बाउंड्री शेयर करता है और यहाँ पर ये पश्चिम बंगाल से भी अपनी बाउंड्री शेयर करता है। एक चीज आप लोग याद रखिएगा, म्यांमार के साथ में असम अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करता है। इसके बारे में कुछ और चीजें, उत्तर पूर्वी भारत का एक राज्य है ये, राजधानी दिसपुर है, राज्यपाल जगदीश मुखी हैं, मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा हैं और विधानमंडल एक सदनीय है। विधानसभा की सीट यहां पर 126 है, राज्यसभा की सीट सात है और लोकसभा की चौदह सीट है। उच्च न्यायालय क्या है यहाँ का? गुवाहाटी उच्च न्यायालय। इंपॉर्टेंट सवाल जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बात करते हैं इनकी। तेजपुर लीची का जीआई टैग हाल ही में दिया गया है, किसको दिया गया है? असम को मिला है ये। राष्ट्रीय जलमार्ग टू, नेशनल वाटरवे नंबर टू, ये कहां से कहां तक है? ये है दोस्तों सादिया से धुबरी तक। और कौन सी नदी पर पड़ता है ये? ये पड़ता है ब्रह्मपुत्र नदी पर। Clear? National waterway number two. आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि नेशनल वाटरवे नंबर वन कहां से कहां तक है और कौन सी नदी पर। जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे कहां से कहां तक और कौन सी नदी पर। National waterway number five, sorry one. आगे चलते हैं, माजुली द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये एक द्वीपीय नदीय द्वीप है ये दोस्तों, और ये कहां पर है? असम में है, ये ब्रह्मपुत्र नदी पर है ये। नेक्स्ट है भारत का नवीनतम नेशनल पार्क देहिंग पटकाई, ये तो हो गया नवीनतम नेशनल पार्क। और मैं बात करूं नवीनतम टाइगर रिजर्व कौन सा बना है हाल ही फिलहाल में, नवीनतम टाइगर रिजर्व जल्दी से बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। हम आगे चलते हैं। टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक विजेता लवलीना बोरगोहन किस राज्य से है? असम से है। असम का शास्त्रीय नृत्य यह है सत्रिया, और टोटल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? आठ। केरल का कथकली और मोहिनीअट्टम, और तमिलनाडु का भरतनाट्यम, ठीक है। कुचिपुड़ी कहाँ का है? कुचिपुड़ी है दोस्तों आंध्र प्रदेश का, ठीक है। और यूपी का कौन सा शास्त्रीय नृत्य है? कथक, ठीक है। असम का कौन सा है? क्षत्रिया। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट है आज का सवाल कि वित्तीय समावेशन सूचकांक हाल ही में जारी किया गया है, इसे किसके द्वारा जारी किया गया है? जैसा कि यहां पर आप देख ही सकते हैं, ये लोगो आरबीआई का है। आरबीआई के बारे में भी डिस्कस करेंगे, पहले इस चीज को जान लेते हैं थोड़ा सा। आरबीआई ने पहले तो आप ये जानिए कि ये आंसर इसका बी है। यहां पर वित्तीय समावेशन का मतलब क्या होता है? देखिए वित्तीय समावेशन, समावेशन यानी कि फाइनेंशियल इंक्लूजन, इसका मतलब दोस्तों ये होता है, वित्तीय समावेशन का मतलब कि भारत के सभी पिछड़े से पिछड़े वर्ग के लोगों को भी वित्तीय समावेशन यानी कि उसको वित्त जो बैंकिंग सिस्टम में शामिल किया जाए। क्लियर हुआ? वित्तीय सिस्टम में शामिल किया किया जाए पिछड़े से पिछड़े वर्ग के लोगों को भी, यानी कि भारत के प्रत्येक लोगों को, प्रत्येक वर्ग के लोगों को, और जो लाइन में कतार में सबसे लास्ट में खड़ा है उस व्यक्ति को भी फाइनेंशियल इंक्लूजन में शामिल किया जाए, बैंकिंग सुविधाएं उसको पहुंचाई जाएं। क्लियर हुआ? यह है वित्तीय समावेशन। भारत की सबसे बड़ी, सॉरी भारत की नहीं दुनिया की, बताइए मुझे आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में, दुनिया की सबसे बड़ी वित्तीय समावेशन वाली योजना कौन सी है? इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दोस्तों प्रेस रिलीज आरबीआई की। आरबीआई ने हाल ही में जारी किया है और मार्च 2022 के लिए वित्तीय समावेशन सूचकांक ये जारी किया है। इसकी जो पहले मार्च 2021 के लिए अगस्त 2021 में जारी किया गया था और अब मार्च 2022 के लिए जारी किया है। फिलहाल इन्होंने कहा है कि अब जो है वित्तीय सूचकांक कितना है, 56.4 है और मार्च 2021 में कितना था, तिरपन पॉइंट नौ, तिरपन पॉइंट नौ, यानी कि अब बढ़ा है ये वित्तीय समावेशन हमारा देश में। तिरपन पॉइंट नौ से बढ़कर के पिछले साल तिरपन पॉइंट नौ था और अब इससे बढ़कर के छप्पन पॉइंट चार परसेंट हो गया है। आरबीआई का यह भी कहना है कि ये सभी उप सूचकांक हैं जो इसके अंतर्गत उन सब में वृद्धि देखी गई है। अब आरबीआई के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर आरबीआई क्या है? हमारा केंद्रीय बैंक है, ठीक है, सेंट्रल बैंक क्या है हमारा? आरबीआई। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना होती है रिजर्व बैंक आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसार। किसकी सिफारिश पर? हिल्टन यंग कमीशन है, याद रखिएगा, हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर किसकी आ, ये जो स्थापना हुई थी? आरबीआई की। नेक्स्ट, रिजर्व बैंक का मुख्यालय प्रारंभ में कहाँ था? कलकत्ता में था। 1937 तक, 1937 के बाद में इसका मुख्यालय आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है वो बंबई में शिफ्ट कर दिया जाता है। 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास का नेशनलाइजेशन कर दिया जाता है, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है। पहले गवर्नर कौन थे? ओसबॉर्न स्मिथ। और वर्तमान गवर्नर शक्तिकांत दास 25वें हैं। और जो है पहले भारतीय गवर्नर, अगर मैं कहूँ आपसे फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन थे आरबीआई के, जल्दी से बताओ आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे आप लोग कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे। तो ये थे दोस्तों सीडी देशमुख, ठीक है, याद रखिएगा सीडी देशमुख थे ये। चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट सवाल पर। यह है कि वित्तीय समावेशन पर दुनिया की सबसे बड़ी योजना यह है दो, दोस्तों जन धन योजना योजना और 2014 में इसकी शुरुआत हुई थी 28 अगस्त 2014 को। क्लियर। नेक्स्ट, जिला जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के लिए हाल ही में परिसीमन आयोग का गठन किया गया था, किसकी अध्यक्षता में? रंजना प्रकाश देसाई की अध्यक्षता में। और उसने कहा कि क्या कहा है? 90 सीट बताया इन्होंने, विधानसभा की 90 सीट होंगी जे एंड के में। मौद्रिक नीति समिति कुल कितने सदस्य होते हैं? इसमें 6 सदस्य होते हैं दोस्तों। 3 सदस्य आरबीआई की तरफ से होते हैं और 3 सदस्य ही कितने किसकी तरफ से होते हैं? सरकार की तरफ से होते हैं। क्लियर।
चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। डिजिटल भुगतान सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? आरबीआई के द्वारा। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर सीडी देशमुख। क्लियर? चलते हैं अब आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने छह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शुभारंभ किया है और ये किस राज्य में किया है, आप मुझे जल्दी से बताइए, हम लोग डिस्कस करते हैं इस चीज को। देखो, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी कौन है? ये ये हमारे रोडवेज और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कौन है? ये हैं नितिन गडकरी जी। क्लियर हुआ? इन्होंने मध्य प्रदेश में, कहां पर? मध्य प्रदेश के इंदौर में छह नेशनल हाईवों की, हाईवेज की इन्होंने घोषणा करी है, अभी हाल फिलहाल में शुभारंभ किया है। आंसर इसका बी है। इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करें। देखो, इन्होंने 2300 करोड़ की कुल परियोजना है ये। कितने करोड़ की? 2300 करोड़ की लागत से तैयार होंगी ये और छह नेशनल हाईवे मध्य प्रदेश में बनाए जाएंगे। किसके द्वारा घोषणा की है? केंद्रीय सड़क और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। नितिन गडकरी, इन्होंने 119 किलोमीटर लंबी सड़कों का भी यहां पर लोकार्पण किया है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा हम एमपी की अगर बात करें, मध्य प्रदेश की, तो राजधानी इनकी भोपाल है और सबसे बड़ा शहर इंदौर है। मंगू भाई छगन भाई पटेल इसके राज्यपाल हैं। शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री हैं। विधानमंडल एक सदनीय है और विधानसभा 231 सीटें हैं, राज्यसभा 11 सीटें हैं और लोकसभा में 29 सीटें हैं। क्लियर दोस्तों? जो हमारा बैच है missionsdm और इसके अलावा निर्वाण बैच, उनके बारे में डिटेल में मैंने आपको शुरुआत में बता दिया था। आप लोग इन बैचेस को जरूर ज्वाइन करिए, बहुत बहुत आपको फायदा होने वाला है दोस्तों इन बैच से। हमारी बहुत एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा, सारी चीज़ें, पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स, बहुत सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, आपका रिवाइज रिवीजन होगा आपसे। इसके अलावा क्वेश्चन प्रैक्टिस, जो कि मेंस के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों missionsdm और निर्वाण बैच के बारे में बहुत और, और ज़्यादा अधिक जानकारी, इसकी फीस वगैरह सारी चीज़ों के बारे में जानकारी के लिए हमारे जो नंबर आपको प्रोवाइड करे गए हैं उन पर आप जाकर के पूछ सकते हैं। क्लियर? तो चलते हैं आगे। <coughs> नेक्स्ट है, महत्वपूर्ण सवालों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं एमपी से संबंधित। हीरे का सबसे बड़ा भंडार कौन सा है? मध्य प्रदेश। और कौन सा जिला? पन्ना जिला। याद रखिएगा, हीरे का सबसे बड़ा भंडार किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों यहां पर भारत में सबसे ज्यादा टाइगर पाए जाते हैं, सबसे ज्यादा टाइगर पाए जाते हैं कहां पर? मध्य प्रदेश में। और कितने हैं? 526, याद रखिएगा नंबर।
नेक्स्ट है क्षेत्रफल के हिसाब से सर्वाधिक वनीकरण वाला राज्य यह है मध्य प्रदेश, क्षेत्रफल के हिसाब से, ठीक है। और सबसे कम वनीकरण वाला यानी कि सबसे कम वन कौन से में राज्य में? हरियाणा में। और परसेंटेज के हिसाब से सर्व, सर्वाधिक वनीकरण वाला राज्य यह है दोस्तों मिजोरम। क्लियर। और इसके अलावा कुछ और चीजें, सर्वाधिक वृद्धि अब की बार किस राज्य ने की है? तो सर्वाधिक वृद्धि जो की है दोस्तों वो की है आंध्र प्रदेश ने। इन फैक्ट्स को आप लोग याद रखिएगा, मैं आपसे ऐसे ही नहीं बता रहा हूं दोस्तों, ये छपने वाले सवाल हैं फैक्ट्स, जो आंसर जो आपसे सवाल पूछेगा ही पूछेगा, चाहे यूपी पीसीएस हो, आर ओ आर हो, यूपी ट्रिपल एस सी हो, चाहे और भी कोई भी स्टेट पीसीएस एग्जाम हो, स्टेट का कोई भी एग्जाम हो, ये सब यहाँ से छपने वाले सवाल हैं। क्लियर? लास्ट तक बने रहिएगा और दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करो इस सेशन को। क्लियर दोस्तों? और एक और चीज़, लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए प्लीज़, क्योंकि देखो इतनी मेहनत कर रहे हैं हम आप लोगों के लिए, अगर आप लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मोटिवेशन नहीं मिलता है। आपका लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाएगा, कोई पैसे नहीं लगते हैं, लेकिन हम लोगों को आपके लिए मेहनत करने के लिए और ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। क्लियर? तो आप लोग जल्दी से इनको आ, हमारे सेशन को लाइक करो, शेयर करो। क्लियर? तो चलते हैं आगे। भारत में चीतों को लाने के लिए समझौता हुआ है नामीबिया के साथ में। हाल ही में ग्वालियर में तानसेन संगीत समारोह मनाया गया। कहाँ पर मनाया गया? ग्वालियर में मनाया गया। रातापानी टाइगर रिजर्व एमपी में है ये भी, और करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी एमपी में है। क्लियर? अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में आदिपुरम महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आदिपुरम महोत्सव। यहां पर आप देख सकते हैं, आदि का मतलब तमिल महा जो होता है ना, तमिल, उसको आदि बोलते हैं, तमिल महा को, और इसीलिए आदि महोत्सव मनाया जाता है। आदिपुरम महोत्सव कहां पर? तमिलनाडु में। राइट आंसर इज डी. इस फेस्टिवल के बारे में हम लोग डिस्कस करें तो देखो 1 अगस्त 2022 से इसकी शुरुआत हुई थी और ये एक जयंती होती है, अंदल देवी, देवी अंदल की जयंती मनाई जाती है, और इस अवसर पर अंदल देवी की जयंती के अवसर पर इस महोत्सव को मनाया जाता है। ये देवी अंदल कौन है? ये लक्ष्मी माता यानी कि देवी लक्ष्मी का प्रतीक है, ये उनका अवतार है लक्ष्मी माँ का, ठीक है, लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी का प्रतीक है ये, ऐसा माना जाता है। कौन? देवी अंदल। और जो ये जयंती होती है या ये त्यौहार होता है, देवी अंदल के जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और जैसे हमने बात करी अभी तमिल महा आदि में, क्योंकि तमिल महा आदि का मतलब क्या है? आदि का मतलब होता है तमिल माह, ठीक है, तो इसीलिए इसे आदिपुरम महोत्सव कहा जाता है, आप लोग याद रखिएगा। चलते हैं आगे। ये देखो, ये यहाँ पर मैप है किसका? तमिलनाडु का। इसकी बाउंड्री शेयर का किससे करता है? यहाँ पर कर्नाटक से, यहाँ पर केरल से, इधर आंध्र प्रदेश से, और यहाँ पर है ये हमारा बंगाल की खाड़ी। इधर इसकी कैपिटल है चेन्नई, इसके सीएम है स्टालिन, एम के स्टालिन इसके सीएम है, और इसके जो गवर्नर हैं वो हैं दोस्तों आर के रवि, आर के रवि इसके गवर्नर हैं। क्लियर? यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह पाक जलडमरू मध्य। एक सवाल हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में कि भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा जलडमरू मध्य है, तो वो है पाक जलडमरू मध्य। और यहीं पर एक खाड़ी है, कौन सी खाड़ी है? जल्दी से आंसर करिए नीचे, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग आंसर करेंगे। चलो मैं बता देता हूं आपको, ये खाड़ी है दोस्तों मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी। और खंबात की खाड़ी कहां पर है? चलो इसका तो आंसर आप लोग जरूर कर दीजिए मुझे, खंबात की खाड़ी कहां पर है? जल्दी से आंसर करिए, सभी लोग आंसर करा करो आप लोग, है ना, पार्टिसिपेट किया करो इन सब चीज़ों में, इससे मज़ा आता है पढ़ने में, आपसे चीज़ें बहुत लंबे समय तक याद रहती हैं। कुछ महत्वपूर्ण सवाल हम डिस्कस कर लेते हैं तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु के समुद्री तट को किस नाम से जाना जाता है? कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम है, टोटल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। क्लियर? तमिलनाडु में जो मंदिर शैली होती है उसे किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। टोटल मंदिर निर्माण की कितनी शैली है? ये अब फिर हैंग करके आए, एक मिनट। तो दोस्तों जो मंदिर निर्माण की शैली है वो तीन मंदिर निर्माण की शैली है। जल्दी से सही हो जा भाई, ये मेरा सिस्टम हैंग कर जाता है दोस्तों, इसके लिए सॉरी आप लोगों के लिए बहुत बहुत आप लोगों से। चलिए हो गया ऐसा ही। देखो मंदिर निर्माण की शैलियों का बात करते हैं, तीन शैली होते हैं, कौन कौन सी? एक शैली तो द्रविड़ शैली और मिश्रित शैली, इसको क्या बोला जाता है, और नागर शैली। देखो टोटल तीन शैली होती हैं, नागर शैली और दूसरी आती है बेसर शैली और तीसरी है द्रविड़ शैली। क्लियर? जो नॉर्थ इंडिया में मंदिर बनाए जाते हैं वो बेसर शैली में बनाए जाते हैं और जो साउथ इंडिया में बनाए जाते हैं वो द्रविड़ शैली में। इन दोनों के बीच में, इन दोनों का मिला जुला रूप है बेसर शैली। समझ में आया? तो ये सब ध्यान रखिएगा आप लोग। <coughs> ये मंदिर निर्माण की शैली कौन कौन सी है? तीन मंदिर निर्माण की शैली है दोस्तों, आ, नागर शैली, बेसर शैली और द्रविड़ शैली। क्लियर हुई सारी बातें? अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट है आ, तमिलनाडु की मार्शल आर्ट का क्या नाम है दोस्तों? तमिलनाडु की मार्शल आर्ट का नाम है शिलंबम। और एक मुझे आप लोग आंसर करिए नीचे से आप लोग, जो केरल की मार्शल आर्ट है उसका क्या नाम है? केरल की मार्शल आर्ट। और इसके अलावा मणिपुर की मार्शल आर्ट का क्या नाम है? जल्दी से आप लोग आंसर करिए। और तमिलनाडु की मार्शल आर्ट शिलंबम है। नान मुधलवान योजना तमिलनाडु सरकार की है, अभी लॉन्च की है। और हाल ही में मुख्यमंत्री नाश्ता योजना भी किस राज्य द्वारा शुरू की गई थी? ये भी तमिलनाडु राज्य द्वारा शुरू किया गया है, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना। इसमें मिड डे मील में बच्चों को सुबह सुबह नाश्ता भी प्रदान किया जाएगा। नेक्स्ट है उंगलिल ओरुवन, ये किसकी आत्मकथा है? ये तमिलनाडु के जो सीएम है एम के स्टालिन, उनकी आत्मकथा है उंगलिल ओरुवन। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश की प्रतिनिधि सभा की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ताइवान यात्रा पर पहुंची है? इसको डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे से। अभी देखो हाहाकार मच गया चीन में, जब चीन ने जो ताइवान है ताइवान पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है आजकल दोस्तों चीन। हुआ क्या कि ये जो चीन है ये कहता है कि वन चाइना पॉलिसी के तहत, वन चाइना पॉलिसी के तहत जो ताइवान है वो किसका पार्ट है, वो ताइवान जो है मेनलैंड चीन का पार्ट है, ये मानना है चीन का। तो इसी चीज को याद रखने के लिए जो क्योंकि, क्योंकि वर्ल्ड की सुपर पावर कौन है, यूएसए। अब और चीन कौन है, ये चीन जो है ये उभरती हुई सुपर पावर है। तो जहां पर अब इन दोनों के इंटरेस्ट टकराएंगे तो ऑब्वियसली दोनों के बीच में ये तनातनी तो होगी। चीन की पॉलिसी हमेशा एक्सपेंसिव पॉलिसी रही है इसकी, ये दूसरे देशों के कब दूसरे देशों की जमीन पर कब्जा करना चाहता है हमेशा से। ताइवान को अपना बताता है, इधर साउथ चाइना सी में अपनी यहाँ पर दादागिरी चलाता है। भारत के अरुणाचल प्रदेश में भी इसको ये पता नहीं आ गया हमारे अरुणाचल प्रदेश में तो तुमको कंटाप मार के भगाएंगे, है ना, लेकिन मानता नहीं है, हर बार चूचू चूचू कुकू कुकू करता रहता है ये। तो जो चीन है दोस्तों, इस चीन का विस्तारवादी रवैया है, तो इसीलिए इसी चीज को अमेरिका ने दिखाने के लिए कि भैया सुपर पावर हम ही हैं, आप ज़्यादा कुकू कुकू ना करिए। तो ये जो है अमेरिका की सीनेट, सीनेट नहीं सॉरी प्रतिनिधि सभा की स्पीकर हैं। देखो अमेरिका में जैसा हमारे यहाँ पर संसद है ना, उसी तरह अमेरिका में अमेरिका की संसद को कांग्रेस कहा जाता है। और हमारे यहाँ पर भी दो हाउस हैं और यहाँ पर कांग्रेस के भी दो हाउस हैं। एक तो है प्रतिनिधि सभा, जो कि प्रतिनिधि सभा जो कि हमारी लोकसभा के बराबर है, और दूसरी है दोस्तों यहाँ पर, और वो है इनकी प्रतिनिधि सभा, और कांग्रेस के अलावा इसके प्रतिनिधि सभा के अलावा दूसरी है यहाँ पर सीनेटर, सीनेट बोल सकते हैं इनको, सीनेट बोलते हैं। तो ध्यान रखिए जो सीनेट है वो है राज्यसभा के पावर बराबर पावर है, यानी कि राज्यसभा की तुलना सीनेट से की जाती है और हमारी लोकसभा की तुलना प्रतिनिधि सभा से की जाती है। जो हमारे हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट संसद कहा जाता है और इनके यहाँ पर कांग्रेस कहा जाता है। तो ताइवान, ये सॉरी जो यूएसए की प्रतिनिधि सभा की स्पीकर है नैन्सी पेलोसी, इन्होंने ताइवान की यात्रा की है। ये मैप देखिए आगे, ये ताइवान है, यहाँ पर फिलीपींस सी, ये साउथ चाइना सी और ये चाइना। इस पर कब्जा करना चाहता है चाइना। यहाँ पर अपने जो एक्सरसाइज वगैरह करता रहता है, करता रहता है, अपनी सेना को भेजता रहता है, विमानों को भेजता रहता है, ताइवान को धमकी देता रहता है। क्लियर? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा। एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है इस सब में वो है नाइन डैश लाइन। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये, ये नाइन डैश लाइन, ये एक तरफा चाइना ने यहाँ पर खींची है। कहाँ पर? साउथ चाइना सी में। ये क्यों खींची है? चाइना ने इसलिए खींची है, चाइना का, चाइना का कहना है कि इस नाइन डैश लाइन के भीतर में जितने भी एरिया है वो सब हमारा है। अब इसको ये बताइए कि हर किसी देश के लिए ई ई जेड होता है उनकी समुद्र में आवाजाही के लिए, तो अब ये फिलीपींस, मलेशिया, वियतनाम, इन सब का ई ई जेड कहाँ रहेगा जब तुम दादागिरी से सारे ही साउथ चाइना सी पर अपना कंट्रोल कर लेंगे, अपना कब्जा कर लेंगे। तो, तो इसीलिए यहाँ पर विवाद बना रहता है। फिलीपींस, मलेशिया और बा-, बाकी के जो देश हैं वो कहते हैं कि इसमें हमारा भी हिस्सा है, लेकिन चाइना बोलता है कि ये पूरा का पूरा साउथ चाइना सी हमारे कब्जे में हमारा पार्ट है, यानी कि हमारी मेनलैंड चाइना का हिस्सा है।
और इसीलिए ताइवान पर भी ये कब्जा करना चाहता। यहाँ दो इंपॉर्टेंट द्वीप हैं दोस्तों, एक तो पार्सेल द्वीप और दूसरा है यहाँ पर स्प्रेटली आइलैंड। पूछता है ये सवाल कि पार्सेल आइलैंड और स्प्रेटली आइलैंड ये किस सी में है, तो ध्यान रखिएगा साउथ चाइना सी में। ये सारी बातें हमने इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करी। और अब आगे इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट सवाल वो हैं, क्वाड में कितने देश हैं? तो दोस्तों क्वाड में टोटल चार देश हैं। कौन कौन से? यूएसए, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया। ये दोस्तों चार देश क्वाड में शामिल हैं। 2022 में क्वाड की बैठक कहां पर हुई? जापान में। और अगली बैठक कहां होगी? ऑस्ट्रेलिया में होगी। ध्यान रखिएगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। क्वाड की अगली बैठक कहां होगी? ऑस्ट्रेलिया में। आई टू यू टू गठबंधन में कौन से देश शामिल हैं? अभी हाल फिलहाल में इस गठबंधन को बनाया गया है दोस्तों। इसमें इजराइल, इंडिया, यूएसए और यूएई चार देश शामिल हैं। आई टू यू टू यानी कि दो आई दो यू पहले पहले अक्षरों से मिलकर बना है। क्लियर। नेक्स्ट, हाल ही में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहां संपन्न हुई? तो ये विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप अमेरिका में हुई थी और इसमें सबसे ज्यादा पदक भी अमेरिका ने ही जीते हैं, यानी कि मेडल टैली में सबसे ज्यादा टॉप पर कौन है? अमेरिका। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है आज का दसवां सवाल, वो ये है कि चवालीसवें चेस ओलंपियाड में भारत की महिला टीम किस देश की टीम को हराकर जीत दर्ज की है महिला टीम ने? आप यहां पर ये पिक्चर देख रहे हैं ना, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारी खिलाड़ी टीम की। पहले आप ये जानिए कि चवालीसवें चेस ओलंपियाड कहां हो रही हैं दोस्तों? ये हो रहे हैं हमारे देश भारत में, और भारत के कहां पर? चेन्नई में। और अभी फिलहाल एक मैच में हमारी महिला टीम ने हंगरी की टीम को हराया है। ध्यान रखिएगा, हंगरी की टीम को हराया है। तानिया सचदेव ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये जो बैठी है ना यहाँ पर खेल रही हैं जो, ये तानिया सचदेव हैं और इन्होंने भारतीय महिला टीम को जिताने में एक बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया साथियों। ठीक है, कितने से हराया है? 2.5 से 1.5 की जीत दर्ज की है हंगरी पर, चौथे दौर की जीत दर्ज की है। ध्यान रखिएगा, हंगरी को हराया है। इसके अलावा जो और मेंबर थे जैसे कि कोनेरू हम्पी, द्रोणवल्ली हरिका और आर वैशाली, इनका ये जो मैच था वो ड्रॉ हो गया था, जबकि सचदेव यानी तानिया सचदेव हैं, इन्होंने इस अवसर पर शानदार प्रदर्शन किया और इन्होंने जीत दर्ज की। ठीक है, निर्णायक अंक के साथ में भारत को जीत दर्ज की। और किसको हराया था? जसोका गाल को इन्होंने हराया है। क्लियर। अब इससे संबंधित कुछ और इंपॉर्टेंट सवाल वो ये हैं कि शतरंज के खेल का जन्मदाता कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारत में हो रहा है इस, इस बार चवालीसवां चेस ओलंपियाड, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि शतरंज खेल का जन्मदाता कौन है? भारत। जिस प्रकार क्रिकेट का जन्मदाता किसको माना जाता है? क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है दोस्तों। उसी प्रकार चेस, इसको चेस का जन्मदाता या कह, कह सकते हैं कि शतरंज का जन्मदाता कौन है? भारत। दुनिया के सबसे कम उम्र के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? अभिमन्यु मिश्रा। चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड जैसा अभी मैंने डिस्कस किया चेन्नई में हो रहा है। रणजी ट्रॉफी का विजेता मध्य प्रदेश है। प्रो कबड्डी लीग का विजेता दबंग दिल्ली है। संतोष ट्रॉफी का विजेता केरल है। सीनियर राष्ट्रीय पुरुष वॉलीबॉल चैंपियनशिप का विजेता दोस्तों कौन है? हरियाणा है। इन सारी बातों को, सारे फैक्ट्स को, सारे सवालों को आप लोग याद रखिएगा।
हम आगे चलते हैं। आज का जो सवाल जिसको आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट करना है, इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में सभी लोग करेंगे, मैं ये चाहूंगा। तो सवाल ये है, वन्य जीवन संरक्षण संशोधन विधेयक 2021, इसको अभी लोकसभा में पेश किया गया था और लोकसभा से अब इसको मंजूरी मिल गई है। तो आपको बताना है ये किस अधिनियम में संशोधन करता है। जल्दी से नीचे आप लोग आंसर करिए नीचे कमेंट सेक्शन में। हम आगे चलते हैं, कल का रिवीजन कर लेते हैं फटाफट तरीके से। <clears throat> प्रतिवर्ष विश्व स्तनपान सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? दोस्तों world breast feeding day, day नहीं सॉरी वीक, ये 1 अगस्त से लेकर के 7 अगस्त तक मनाया जाता है। Right answer is A. Next है, हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा तिरंगा बाइक रैली का शुभारंभ कहां पर किया गया था? तो लाल किले से लेकर के विजय चौक तक किया गया था। Right answer is A. Next है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारतीय महिला लॉन बॉल टीम, इन्होंने कौन सा पदक जीता है? तो साथियों भारतीय महिला लॉन बॉल टीम ने ये जीता है अभी हाल फिलहाल में गोल्ड जीता है, पहला गोल्ड इस खे-, इस खेल में भारत का। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने फोर्थ ओएनजीसी पैरा गेम्स 2022 का उद्घाटन कहां पर किया है? तो ये किया है नई दिल्ली में। नई दिल्ली के कौन से कॉम्प्लेक्स में? त्यागराज, त्यागराज स्टेडियम कॉम्प्लेक्स में। क्लियर। नेक्स्ट है, 7 अगस्त 2022 को इसरो द्वारा किस लॉन्चिंग व्हीकल का प्रयोग कर ई ओ एस टू और आजादी सैट उपग्रह लॉन्च किए जाएंगे? एस एस एल वी का प्रयोग किया जाएगा इसमें। Right answer is C. Next है, 19 अगस्त से 6 सितंबर तक पिच ब्लैक हवाई युद्ध अभ्यास कहां पर आयोजित होगा? दोस्तों ये आयोजित होगा ऑस्ट्रेलिया में और 17 देश इसमें भाग लेंगे। भारत ने भी अब इसमें भाग लेने की मंजूरी दे दी है, भारत भी इसमें यानी कि पार्टिसिपेट करेगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के 10 शहरों में स्ट्रीट व्यू सर्विस किसके द्वारा लॉन्च की गई है? Right answer is A, Google के द्वारा। नेक्स्ट है, हाल ही में आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसने संभाला है? Right answer is Sujoy Lal Thaosen. ये जो है एसएसबी के भी महानिदेशक है और अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया आईटीबीपी का। क्लियर, चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, सिडबी ने एमएसएमई को सशक्त बनाने हेतु किस बैंक के साथ में करार किया है? Right answer is D, SVC bank के साथ में। नेक्स्ट, हाल ही में भारत सरकार द्वारा किस स्वतंत्रता सेनानी की याद में एक विशेष स्मारक डाक टिकट जारी किया गया? तो ये पिंगली वेंकैया की याद में। क्लियर दोस्तों, ये थी आज की डिस्कशन। हमारे missionsdm और इन सभी को आप लोग जरूर ज्वाइन करिए। निर्माण बैच को, missionsdm को, current affair के हमारी क्लासेस बहुत जबरदस्त तरीके से चल रही है। सेशन को शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ में, वीडियो को लाइक करिए और सेशन को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि सेशन आपको कैसा लगा और आंसर उम्मीद करता हूं आप सभी ने आंसर किए होंगे और सही आंसर करे होंगे सभी सवालों के। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी के साथ में वीडियो को एंड करते हैं जल्दी से। उम्मीद करता हूं आपको सारी चीज़ें बहुत बेहतर लगी होंगी। तो इसी के साथ में वीडियो का एंड करते हैं। Thank you, thank you so much.